Hey beautiful people, good morning and welcome to JKSSB online tutorial. मैं हूं सतीश और स्टार्ट करते हैं आज का हमारा top most current affair MCQs for your upcoming JKSSB exam. Well, upcoming exam से आप लोगों को एक चीज मैं कहना चाहता हूं कि हम लोगों ने स्टार्ट करा है हमारी JKSSB online tutorial के ऊपर एक जेकेएसएसबी का स्पेशल बैच जो कवर करेगा आपके पूरे जेकेएसएसबी के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, जिसमें हम स्पेशली जो फोकस करेंगे वो करेंगे नायब तहसीलदार एंड जेकेपीएसआई की आने वाली पोस्टों के लिए। ऑलराइट, सो अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं और अपने इस टाइम को यूटिलाइज करना चाहते हैं एक प्रोडक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप लोग इंस्टॉल करिए हमारी JKSSB online tutorial app को फ्रॉम प्ले स्टोर। इस वीडियो का, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक पड़ा हुआ है। ऑलराइट, या आप लोग डायरेक्टली मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरे व्हाट्सएप नंबर 7006332724 पे। जैसे आप इस पे मैसेज करेंगे आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अच्छा, मैं इस कोर्स के बारे में आपको सिर्फ इसलिए कहना चाहता हूं कि इस कोर्स पे हमने कम से कम 25-30 फ्री क्लासेस डाली हुई हैं। मैं चाहता हूं कि आप लोग एक बार ऐप इंस्टॉल करके इन फ्री क्लासेस को जरूर अटेंड करें। आपको कोर्स बाय करना है नहीं करना वो अलग बात है, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये फ्री क्लासेस आप जरूर अटेंड करें, क्योंकि इन फ्री क्लासेस को अटेंड करने के बाद आप लोगों, आप लोगों को एटलीस्ट ये पता लग जाएगा कि हम किस तरह की चीजें प्रोवाइड कर रहे हैं। ऑलराइट, तो अभी मुझे मैसेज करें मेरे व्हाट्सएप नंबर पे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमारा आज का करंट अफेयर लेक्चर। आज के लेक्चर का हमारा जो पहला क्वेश्चन है that is which player won gold in man single tennis at Paris Olympic 2024। Well, अभी आप सभी को पता है पेरिस में ओलंपिक जो है वो चल रहा है 2024 का, तो उसमें सिंग मतलब मैन सिंगल टेनिस इवेंट में गोल्ड जीतने वाले प्लेयर का नाम पूछा है। तो इसका जो आंसर है that is Novak जोकोविच। ठीक है, नोवाक जोकोविच बेसिकली सर्बिया से हैं और इन्होंने इस बार गोल्ड जो है वो जीता है। एंड आपको बता दूं कि ये मतलब ओल्डेस्ट गोल्ड मेडलिस्ट जो है वो बन चुके हैं ओलंपिक में टेनिस सिंगल्स में। क्लियर? चले अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि नोआ लाइस, नोआ लाइस ने गोल्ड मेडल जो है वो जीता है मेंस 100 मीटर स्प्रिंट में पेरिस ओलंपिक में। अब क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि ये जो स्प्रिंटर है ये कौन सी कंट्री से है, तो ये बेसिकली यूएसए से है। कहां से? यूएसए से। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है बताइए how many national highway speed road corridor project approve by the central government. तो कितने कॉरिडोर प्रोजेक्ट जो है वो अप्रूव करे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने, तो इसका जो आंसर है that is 8। ठीक है, कितने हैं? 8। तो नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट ने रिसेंटली अप्रूव करे हैं 8 important national highway speed road corridor project, जिसमें बेसिक अगर हम बात करें जो अमाउंट कॉस्ट के साथ जो कॉस्ट लगने वाली that is पचास हजार छह सौ पचपन करोड़ रुपए जो है वो इनके ऊपर खर्च किए जाएंगे।
अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए what is the rank of India as per the tourism development index 2024 report. 2024 की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली इंडिया का क्या रैंक है, किसमें, टूरिज्म डेवलपमेंट इंडेक्स में। तो इसका जो आंसर है दैट इज 39। कितना है, 39। तो according to tour, travel and tourism development index report जो पब्लिश करी है किसने, देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपको एक और चीज बतानी चाहिए, इसको पब्लिश करने वाले कौन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ठीक है। उसमें उनके अकॉर्डिंगली टोटल 119 कंट्रीज में से भारत का जो रैंक है वो है 39, ठीक है, क्लियर। चले अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया, बताइए recently a set of 4 commemorative postage stamp was issued on the issue of on the occasion of which sports event. तो कहने का मतलब ये कि कौन से स्पोर्ट्स इवेंट के ऊपर 4 पोस्टल जो स्टैम्प्स जो हैं वो इंट्रोड्यूस करी हैं। तो इसका जो आंसर है दैट इज पेरिस ओलंपिक, ठीक है। तो पेरिस ओलंपिक के ओकेजन के ऊपर 4 पोस्टेज कॉमेमोरेटिव पोस्टेज स्टैम्प जो है वो इशू करी गई है, ठीक। अच्छा बता दूं कि हमारे यूनियन कम्युनिकेशन मिनिस्टर जिनका नाम है ज्योति राजेश सिंधिया और minister of youth affair and sports doctor Mansukh Mandaviya ने रिलीज, इन दोनों ने बेसिकली रिलीज करी है 4 कॉमेमोरेटिव पोस्टेज स्टैम्प, किसके लिए, ताकि ये जो थर्टी थर्ड मतलब इस बार पेरिस में जो ओलंपिक होने वाला है उसको सेलिब्रेट कर सकें, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि बताइए recently Yamini Krishnamurthy passed away, she was gained fame in which field. कहना मतलब ये कि यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो अभी रिसेंट उन, उनका मतलब वो पास अवे हुए हैं। अब क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि इन्होंने किस फील्ड में अपना जो फेम था वो गेन किया था। तो इसका जो आंसर है दैट इज क्लासिक डांस, ठीक है। ये क्लासिकल डांसर थे बेसिकली और इसी में इन्होंने अपना जो भी, अ, रुतबा और, अ, फेम जो था वो हासिल किया था। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है बताइए recently which country merged as a India's third largest export destination in 2023-2024। कहना है मतलब ये कि ऐसी कौन सी कंट्री अब मर्ज हुए है यहाँ पे इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट जो है वो जा रहा है, मतलब इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन जो है वो बन गया है 23-24 का। तो इसका जो आंसर है दैट इज नीदरलैंड। तो इंडिया नीदरलैंड जो है वो अब इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन जो है वो बन गया है आफ्टर यूएस एंड यूएई, ठीक। अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया बताइए recently who received the Hindi Sahitya Bharati award 2024। तो हिंदी साहित्य भारती अवार्ड जो है 2024 का किनको मिला है, किन्होंने रिसीव करा है, क्वेश्चन पूछा गया। तो इसका जो आंसर है दैट इज कृष्ण प्रकाश, ठीक है। कृष्णा प्रकाश बेसिकली ये Mumbai police counter, counter terrorism unit के ऑफिसर हैं और इनको इस, इस बार मतलब हिंदी साहित्य भारती अवार्ड, भारतीय अवार्ड जो है वो मिला है।
अगला जो क्वेश्चन है पूछा गया है कि सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो है रिसेंटली न्यूज में देखने को मिला, आप बताइए कौन सी स्टेट में ये लोकेटेड है? तो इसका जो आंसर है दैट इज तमिलनाडु। तो तमिलनाडु फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने इनिशिएट करा है बेसिकली वहां पे कुछ एलिफेंट्स के सेंसेस को लेके, दैट्स वाई ये न्यूज में थी और इसीलिए ये क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा जा रहा है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है पूछा गया है, बताइए which state government recently launch मुख्यमंत्री मियां सम्मान योजना। ये क्वेश्चन हम ऑलरेडी कर चुके हैं, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग करोगे कमेंट सेक्शन में, देखते हैं कितने लोगों को ये क्वेश्चन का आंसर पता है। ठीक है, एक कैंडिडेट ने मुझे एक सवाल पूछा था कि सर आप ऐसे डायरेक्टली बोल देते हो कि आ, कमेंट में लिख दो, तो कमेंट में मैक्सिमम कुछ लोगों को नहीं भी पता होता, वो भी देख के डाल देते हैं। बट मैं आपको एक चीज़ बता दूं, ऐसा नहीं होता। कमेंट में इंसान वही आंसर लिखता है जिसको पता होता है, दैट्स ऑल। क्योंकि जिसको पता है ना वही एक्सप्रेस करता है, जो जानने के बाद लिखता है ना कि मैंने देख लिया, देखो उसको तो पता है ना कि मुझे नहीं पता था, मैंने देखा, और वो कभी नहीं लिख पाता। मतलब हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस है कि जो बंदा देखता है ना आंसर्स को वो कभी लिख नहीं पाता, ये ट्रू है। हमेशा वही इंसान लिखते हैं जिसको पता होता है, इसीलिए व्यूज चाहे पाँच सौ हो या हज़ार हो, कमेंट्स जो है वो पचास साठ ही होते हैं, क्योंकि उन्हीं पचास साठ लोगों को पता होता है, बाकियों को नहीं पता होता। ठीक, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग सारे लिखोगे जिनको आता है, बाकी जिनको नहीं आता वो देख सकते हैं बाकी बच्चों के कमेंट्स को। बाकी जिन बच्चों ने अभी तक जिन बच्चों ने अभी तक हमारा कोर्स में फ्री क्लासेस अटेंड नहीं करी, वो अभी मैसेज करें मेरे व्हाट्सएप नंबर seven double zero six double three two seven two four पे। ठीक है, मैं फ्री क्लासेस अटेंड करने के लिए इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज बहुत सारे लोगों को शायद एक बहाना चाहिए होता चीज़ों को स्टार्ट करने का, तो मैं चाहता हूँ कि शायद इन फ्री क्लासेस से आप लोगों को इंटरेस्ट क्रिएट हो और आपको लगे कि नहीं हमें पढ़ना चाहिए, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आएगा ना फिर पढ़ने का नहीं, फिर रिवीजन का टाइम स्टार्ट होगा। Clear? All the best guys, thank you so much, take care, bye bye.